अस्वीकरण। प्रयास यह रहा है कि किसी भी कॉपीराइट का उल्लंघन न किया जाए। यदि हाँ, तो भविष्य के संस्करणों में इसकी स्वीकृति के लिए इसे हमारे ध्यान में लाया जा सकता है। इस डिजिटल सामग्री के किसी भी हिस्से को कागज़ या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर किसी भी तरह से या किसी भी माध्यम से पुनः संग्रहीत, संग्रहीत या वितरित नहीं किया जाना चाहिए जब तक कि अधिकृत ना हो। भाषण और श्रवण विकलांगता वाले उम्मीदवारों के लिए डिजिटल सामग्री। सेक्टर कृषि और संबंध। उपक्षेत्र कृषि फसल उत्पादन। व्यवसाय डेयरी फार्म प्रबंधन। संदर्भ आईडी PWD AGR Q चार एक शून्य एक। संस्करण एक दशमलव शून्य। एनएसक्यूएफ स्तर चार। आवास के भीतर पशुधन की स्थापना। इकाई तीन दशमलव चार सुरक्षा प्रक्रियाओं को समझते हैं और उनका पालन करते हैं। आइए पहले हम क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए इसकी चेकलिस्ट बनाते हैं। क्या करना चाहिए? करने योग्य। सुनिश्चित करें कि हैंडलर सक्षम और चुस्त है। मवेशियों के साथ काम करने से पहले एक भागने का मार्ग या शरण लें। भागने का रास्ता। नए जन्मे बछड़ों के साथ गायों और हेफर्स के आसपास सावधान रहें। याद रखें कि गर्मी में होने वाली गाय अप्रत्याशित होती है। उन्हें संभालते समय गायों को शांत रखने की कोशिश करें। गाय की सहायता के लिए छड़ी का उपयोग करें। डेब्यू बछड़ों की वृद्धि को रोकने के लिए जल्दी शांत हो सकते हैं। जानवरों की आक्रामकता के संकेत चेतावनी के लिए देखें, विशेष रूप से बैल और नवविवाहित गायों और बछियों को। नियमित रूप से क्रश, गेट और बाड़ जैसी सुविधाओं की जांच और रखरखाव करें।
जहाँ तक संभव हो ज़मीनी सतहों को साफ रखें। उचित व्यक्तिगत स्वच्छता के साथ रोग के खिलाफ खुद को सुरक्षित रखें। क्या ना करें? गायों के साथ एक अनुभवहीन हैंडलर या जोखिम वाले बच्चे को दूर रखें। तनाव या आवारा गाय अनावश्यक रूप से। खतरनाक गायें ना रखें। मवेशियों को बेवजह पीटना या चिल्लाना, उन्हें बुरा अनुभव याद है। गायों को शांत रखें। शांत और कॉन्फिडेंट तरीके से काम करें। सुप्रियच्य, कोमल और कम आवाज़। गायों से बात करना और रोना। सहलाना। ऐसे कारकों से बचें जो मुश्किल से निपटते हैं। भूख, प्यास, शोरगुल, मार या पीट, पीछा किया जाना, पर्सनल स्पेस में लोगों का आना, रोग। खतरे के संकेतों को पहचानना, जैसे ज़ोर से बोलना, खुरों से ज़मीन को पंजा मारना, सिर नीचे ज़मीन की ओर, ऊँचा स्थान। कोमल से निपटने का उपयोग करें। कोमलता संभालती है। उड़ान क्षेत्र सीखें, पाँच मीटर या उससे कम। जब आप इस क्षेत्र में प्रवेश करेंगे तब गाय हिलेगी। यह गति के लिए अनुपातिक है और आप गाय के कितने करीब जाते हैं।
बैलेंस लाइंस मवेशियों में दो संतुलन रेखाएँ होती हैं, एक कंधे के पार और दूसरा रीढ़ की हड्डी के पार। जब आप पास काम कर रहे होते हैं तो आप जिस भी तरीके से आगे बढ़ेंगे, रास्ते से आगे वैडी का उपयोग करें। ये एक कपड़े के साथ छड़ी होती है। दृढ़ रहें, अपनी स्थिति को एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में दर्ज करें, लेकिन गायों को अक्सर धमकी ना दें। लात मारने से बचें। सही गियर पहचानें। किसी भी बीमारी के फैलने की स्थिति में स्थानीय अधिकारियों को सूचित करें। धन्यवाद।